हलो गाइज आज के वीडियो में लेकि आ गया हूँ ट्विस्टिंग क्राउलर आर्सी कार जो कि गाइज एक मेड इन इंडिया आर्सी प्रोडेक्ट है तो चलिए गाइज फटा फट से करते हैं इसका अन्वाक्सिंग और उसके बाद देखते हैं इसको टेस्टिंग करके ता एमाजोन से और इसका प्राइज यहाँ पर देख सकते हैं तो यह आर्सी कार का प्राइज है 1599 रुपे मतलब की 1600 रुपे 1600 रुपीज और इसका बाइक करने का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे मिल जाएगा वहाँ पर जाके आप बाइक कर सकते हैं लेकि यह आता है जेम एंड हनी नाम से और इसका यहाँ पर नाम है ट्विस्टिंग क्राउलर आर्सी कार इसको आप सर्च करिएगा एमोजन पर तब भी आपको देहने को मिल जाता है उसके सासद गाइज यह काता है डबल साइड ड्राइविंग मोड है इसके अंदर और उसके सा साथ यहाँ पर कुछ हाइलेट से इसको इससकत गाइज आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है किसते बैटरी लगता है रिमोट कंट्रोलर के अंदर और शक्रति można फार यह तो यह यहाँ और यह आपबगम सुगा करते हैं सब्सक्राइब नाने कि यहां पैकिंग आपको देहने को मिलेगा Simple पैकिन है यहां पर है Кар इसको बाहर करते हैं तो दीक सकते हैं मुझा कार कुछ सतरय का दिखने में में, दिखने में तो काफ क्या लग रहा क्याग प्रूलीक वगधर भी सही है खूब यहाद अच्छा तो नहीं कह सकती है लेगिन काफी अच्छा है काम चलने लाइक है यह इसका क्वाइलटी उसके सासद गाइज यहाँ पे देख सकती है यह है इसका रिमोट कंट्रोलर जो गाइज 2.4 GHz का मिंशन है आगे टेस्टिंग में देखेंगे गाइज रेंज कितना ह उसके सासद गाइज यह है ओबरॉल रिमोट कंट्रोलर थोड़ा हलका लग रहा है मुझे क्वाइलटी का तो गाइज यह है रिमोट कंट्रोलर ओबरॉल उसके सासद गाइज यहाँ पे देख सकते हैं आपको देखने को मिलता है एक बैटरी यह बैटरी है लिपो बैटरी 3.7 बोल्ट का और इसको चार्ज करने के लिए ये चार्जिंग केबल और एक यहाँ पर आपको इंक्ट्रक्शन भी देखने को मिल जाता है बॉक्स के अंदर तो गाइज अब यहाँ पर हम बैटरी लगाएंगे कार के अंदर और रिमोट कंट्रोल के अंदर तो फ्रापट से एक स्क्रू डाइबर के मतबस से आप इसमें बैटरी को लगा सकती है तो चलिए गाइज अब आपको दिखाता हूँ इस RC कार का टेस्टिंग करके चलिए फिर आफ़र से टेस्टिंग करते हैं इस सब्सक्राइबर को लेगे चलते चाहिए तो देख सकते एक का条ड बैकवर्ड आगे पीछे इसको फिए कफी इसे आप चला सकते हैं काफी अच्छे से काम तो कर रहा है आगे पीछे हो रहा है if उसुसके बाद काके कैसा उपर नीचे भी होता है और left right भी होता है जो थोड़ा guys problem आ रहा है इसको करने में देख सकते हैं जैसे कि मैं यहाँ पर आपको दिखा रहा हूँ चला के लेकिन guys काफी practice करने पर आप इसको चला सकते हैं तो चलिए guys आप इसमें drift वगेरा लगा के देखते हैं तो देख सकते ह इसको आप दोनों direction में लगा सकते हैं इसको left direction में चाहे तो लगा सकते हैं तो जैसे आप चलाएगा उस तरीका से आप यहाँ पर नीचे कर सकते हैं और इसको काम ले सकते हैं किसी भी चीज के ऊपर से चलाने में तो चलिए guys अब टेस्टिग करते हैं मिटी वाले road के ऊपर इस RC car को तो देख सकते हैं यहाँ पर कार अपना चलने का स्टार्ट कर दिया है और इसका range के बारे में बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं काफी दूर तक इस car को मैं ले जा रहा हूं और काफी अच्छे से काम कर पा रहा है उसके साथ सत इसको चलाते हैं सारे direction में तो इसको दूसरे direction में ले जाते हैं तो देखिए कुछ इस तरह से यहाँ पर चल डा कंट्रोलिंग थोरा हार्ड बुझे लग रहा है थोरा सा practice करते हैं उसके बाद देखते हैं क्या होता है overall तो यहाँ पर देख सकते हैं इसका performance चले इसमें मारते हैं drift वगेरा तो देख सकते कुछ इस्तिया से drift लगा सकते हैं इस RC कर के साथ जो कि काफी मज़ेदार यहाँ पर लग रहा है दिखने में उसके सासत यहाँ पर आपको दिखाता हूं इसका स्पीड तुझे देख सकते हैं इसका स्पीड यहाँ टॉप स्पीड होगा 20 km पर आर के स्पीड आपको देखन लेए चलती है देखते हैं क्या कर पाता है है चोटा चोटा पत्तर के ऊपर चला के देखता हूं काफी अच्छा से पत्तर के ऊपर से यह कर लेकल जा रहा है बिना कुछ इंटरप्टेट उसके बाद जहाँ पर मैं इसको टस्टिंग करता हूं एक बार लॉंग डेंजमें लेजा करता हूँ तो देख सकते हैं जब मैं किए जा चुका है लें लगा जब मैं इस एकर को वापस लाता हूं तो काफी मुझे मसक्कत करना परता है तो फल्टम्स वह फसंद नहीं आया लेकिन में यहां कार का वैडिव अअमीद हैं आपको पसंद आया Hoगा